लो माई दियर फ्रेंड्स वेलकम बेक लास्ट टिक्चर में हमने आपको डोमेन के बारे में डिस्क्रस किया था मैंने आपको बताया था डोमेन का मतलब यह उन सारी की सारी रियल वेल्यूस का सेट है जहां पर फंक्चन डिफाइन होता है लास्ट हम आपको यह एग्जामपल करा रहे थे f is a function from r to r डिफाइन बई fx is equal to 2x plus 3 and divided by x square plus 1 आपसे पूछा गया था कि आपको इस function का डोमेन निकालना है तो आपने कहाता है इस function define तब नहीं होगा अगर इसका denominator 0 बने लेकिन जब हम इसका denominator को 0 करके दिखा तो x square minus 1 है x की किसी भी real values के लिए x का square कभी भी minus 1 नहीं आ सकता है इसका मतलब x की जहां मैं कुछ भी put कर दूँ कभी भी denominator मे 0 नहीं बनेगा और अगर कभी भी denominator में 0 नहीं बना तो इसका मतलब यह function सारी की सारी real values के लिए define होगा और अगर यह सारी की सारी real values के लिए define है तो मैं ऐसा कह सकते है इस function का domain कितना होगा all real numbers ठीके जी तो आज की इस lecture में मैं आपको और questions कराने वाला हूँ ठीके जी तो आप से क्या कहता है देखो आप से क्या कहता है आप से कहता है f is a function from real number to real number defined by fx is equal to root x f is a function defined from real to real defined by fx is equal to root x आप से कहते है आपको इस function का domain निकालना है अगर मैं इसको ध्यान से देखो तो मुझे पता लगेगा इसके denominator में 0 तो कभी आई ने सकता आप x को कुछ मर्जी पूट कर लिजे कभी आप इसके denominator में 0 नहीं बना सकते बस आपको किस चीद का ध्यान दगता है कि जो scale root है इसके बीच में negative नहीं आना चीए इसके बीच में हमेशा और हमेशा क्या आना चीए पूस्टी वाना चीए ठीक है तो आप क्या लिखोगे fx will be defined जो fx हमारे पास है वो define होगा कब होगा जो भी scale root के बीच में लिखा है या तो वो 0 हो और या फिर वो 0 से बढ़ा हो आपकों मालू में 0 scale root 0 होता है 1 scale root 1 होता है 2 scale root 1.414 होता है लेकिन minus का कोई scale root नहीं होता इसका कहने का मतलब है x should belongs to close interval 0 से लेके open interval infinity ते इसका लगा सारे के सारे सारे के सारे positive real numbers जो है वो इसकी domain है क्योंकि आपको मालू में किसी भी positive real number का हम लोग क्या निकाल सकते है scale root निकाल सकते है चलिए next चलते है next example में आपसे कहता है f is a function from r to r जो f हमारे पास है वो कोई भी function है r से लेके r तक फिर आपसे कहता है f of x हमारे पास दे रखा है this will be scale root of x plus का 2 this will be scale root of x plus का 2 और आपसे कहता है आपको इस function के domain निकालने है इस function के domain कायेगी again same चीज है कि scale root के बीच में जो भी चीज है वो 0 से छोटी नहीं होनी चीज है क्योंकि 0 से छोटी किसी भी number का scale root exist नहीं करता है तो अब इसको लिखोगे f x will be defined f x will be defined if x plus 2 greater than or equal to 0 तो अब इसको लिखोगे x is greater than equal to minus 2 अगर x का value minus 2 या minus 2 से बड़ा हुआ तब तो ठीक है लेकिन अगर मैं यहाँ पर minus 2 point एक लगा दू तो आप देख सकते है scale root of minus का 0 point बनाएगा जो की बिल्कुल भी define नहीं होगा तो हम इसको लिख सकते है इस function की domain में सारे real numbers आते है minus 2 या minus 2 से बड़ा तो minus 2 से बड़ा जब हमारे पास आएगा तो minus 2 से लेकि infinity हम उसको बना देगे ठीक है जी जैसे आप से बोलता है f is a function from real number to real number defined by fx is equal to scale root of 3 minus x जो fx है वो scale root of 3 minus x के बराबर है आप से करता है आपको इस function का क्या निकालना है domain निकालना है तो आप क्या लिखोगे fx will be defined जो function है वो बिल्कुल और बिल्कुल तब define होगा अगर 3 minus x का value 0 या 0 से बड़ा हो अगर 3 minus x का value 0 या 0 से बड़ा है तो तो फिक है और अगर 3 minus x का value 0 से छोटा है तो यह define नहीं होगा 3 is greater than equal to x अगर 3 x से बड़ा है तो मैं ऐसा भी कह सकता हूं कि x का value 3 या 3 से छोटी है अगर x का value 3 या 3 से छोटा है इसका value x बिलों करता है minus infinity से लेकर कहा तक 3 तक जो हमारा x होगा वो हमारे पास आएगा minus infinity से लेकर 3 तक इस function कहा जो domain होगा वो minus infinity से लेकर कहा तक आएगा 3 तक आप 3 से छोटा कोई भी number इसके बीच में डालो बात बन जाएगा लेकिन अगर आप इसमें 3 पंड एक भी डाल देंगे तो sky root में minus का 0 पंड बन आएगा जिसका sky root exist नहीं करता है क्योंकि वो item में आएगा और हम सारे के सारे real value function बढ़ते है real value function का मतलब है जिसका answer हमेशा और हमेशा real numbers आएगा ठीक है जी तो उमिद करते हैं ये simple simple सी चीज़े थी simple मैं आपको बहुत ऐसा नहीं कहा रहा है कि बहुत high five आपको domain देना ना चाहिए fx is equal to 1 by square root of 1 minus x आप से बोलते हैं इस वोले function का domain निकाल के दिखाएए अब हमारे बस दो पंगे है सबसे पहली चीज़ क्या है denominator में 0 नहीं आना चाहिए दूसी चीज़ क्या है कि square root के बीच में कभी negative चीज़ नहीं आएगा यहां तो 0 भी नहीं आ सकता क्योंकि 0 आगया तो infinite होजएगा है ना तो आप इसको लिखोगे fx will be defined जो fx है वो defined होगा अगर square root के बीच वाली चीज़ 0 से बड़ी है क्योंकि अगर 0 के बराबर भी होगी ना तो 1 by 0 कितना बनेगा infinity जहां पर function define नहीं होगा तो इसका लब 1 minus x जो है वो 0 से बड़ा होना चाहिए इससे ना तो denominator 0 बनेगा और ना ही सके root के बीच वे negative पर माने वाला है तो 1 minus x 0 से बड़ा है इसका लब 1 बड़ा है x से इसका मतलब ऐसा कहे सकता हूँ कि जो x होगा वो छोटा होगा किस से एक से अगर x 1 से छोटा होगा तो इसका मतलब इस function की जो domain आएगी वो minus infinity से लेकर कहां तक आएगा एक तक तो कहने का मतलब इस function का जो domain होगा that will be from minus infinity से लेके 1 तक ठीके ना तो इसमें 1 include नहीं होगा क्योंकि वन पेई क्या बनेगा इंफिनिटी बन जाएगा ठीके तो उमीद करते हैं आपको इस तरह की question समझवें आ गए होगे next की तरफ चलते है next देखें आपसे आगे क्या कहता है और भी बहुत सारे questions है range के साथ आपको पढ़ाओगा अभी सबसे बहले मैं आपको थोड़ा सा range के बारे में बता दू range का मतलब क्या होता है ठीक है ना किसी भी function की range का मतलब क्या है range of function किसी भी function की range का मतलब क्या है domain इतना ज़्यादा मेरे लिए important नहीं है लेकिन range मेरे लिए बहुत ज़्यादा important है कि on to function जो मैं प्रोड करूँगा तो उसे बहुत सारे question अब लोग range से करने वाले है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि range का मतलब क्या होता है range का मतलब क्या है it is the set of it is the set of all those real values which are which are obtained by function which are obtained by function on putting the on putting the elements of on putting the elements of domain in function it is the set of all those real values which are obtained by the function on putting the values of elements of domain in the function हमारे पास कोई भी एक function था y is equal to fx is equal to x आप ने ये कहा था कि sir इस function की जो domain है वो क्या है real number है real number क्या है minus infinity से plus infinity आप इसे minus put करोगे तो अंसर minus आजेगा आप इसे plus put करोगे तो अंसर plus आजेगा है ना तो कहने का मतलब है जब आप ये सारे के सारे real number बारी बारी करके इसके बीच में लगाओगे तो वहां से आपको y की values मिलेगे उन y की values को इकठा कर लेगे उन y की values का set बना लेगे जब उन y की values का set बन जाएगा तो उसको हम लोग क्या बोलते है range बोलते हैं जैसे हमने आपको कहा था f of x बराबर है 1 by x के तो आपने बोला था इस function की जो domain है वो r minus 0 है इस function का जो domain हमारे पास है वो कितना है r minus 0 इसका मतलब है यहाँ पे 0 नहीं लगा सकता 0 को छोड़के तो लगा सकता हूँ आप 0 को छोड़के लगा दीजिए 0.1, 0.2, 1, 2, 2, 3, 10, 15, 20, 25, 30, जितना बरची जब आप इसके बीच में सारी values put करेंगे जैसे मैंने 0.1 put किया तो मुझे y के value कितनी मिलेगी 10 मिलेगी जब मैंने 0.2 put किया तो 5 मिलेगा जब मैंने 1 put क किया तो हमारे 2 put किया तो कितना मिलेगा 0.5 तो कहने का मतलब है बारी बारी करके हम लोग domain के element को इसमें put करते हैं और put करने से हम लोगों को y की values बिनती है उन y की values का हम लोग set बनाते है जो y की values का set बनता है उसको हम लोग क्या बोलते है range बोलते है so range is the set of all those real values obtained by the function by putting the elements of domain in the function domain के जितने भी element है आप उन सारे के सारे element को function में लगा दीजिए x की जहां पे जब आप उसको x की जहां पे बारी-बारी से elements को put करेंगे तो वहां से आपको y की values मिलेगी उन y की values का एक set बना लिजिए जब आप उन y की values का एक set बना लिजिए तो क्या बोलते है range of the function उस putting the elements of domain in the function, function में x की जगापे domain के element को put करना है, वहां से आपको y की values को carry करना है, एक set बना देना है, और उसको हम लोगों क्या बोलते हैं, range बोलते हैं, ठीके, तो अम्विद करते हैं, आपको range का मतलब समझ में आ गया होगा, 0.1, 0.2, माइनस का 10, माइनस का 20, माइनस का 20.2, आप इसे कुछ में लगा दो, जब भी आप value put करोगे, तो उसके correspondingly आपको किसका value मिलेगा, y का, उन सारी के सारी y की values को आप set की form में लिख दो, जब आप उसको set की form में लिखोगे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is set to be range of the function, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, range of the function, ठीके जी, उमीद करते हैं, आपको समझ में आ गया होगा, आगे चलते, next, next लिखे, next आप से क्या करता है, methods to find the range of the function, यह मैं आपको detail में नहीं करा सिर्फ ऐसा करा रहा हूँ, ताकि जो topic है plus to वाला वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए, यह सारा कसरा आप लोगों ने अपने 11th क्लास में पढ़ा होगा, ऐसी हम उमीद कर सकते हैं, मैं तो just revise कर वारा हूँ, methods to find range of function, methods to find range of function, हम लोग किसी भी function की range निकालना चाहते हैं उसके हमारे पास दो तरीके होते हैं, number one, just by observation, हम लोग सिर्फ और सिर्फ observation से बता सकते हैं कि उसका range क्या आने वाला है, सही है जी, ऐसे ही, उसके बार हमारे पास next आता है by applying formula, हम लोग formula apply करके उस function की क्या निकाल सकते है range, वो मैं आपको सिखाऊंगा, कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग इसके साथ deal करते हैं, just by observation, सिर्फ और सिर्फ observation का इस्तेवाल करके, हम लोग किस तरीके से अपने जो function है, उस function की range निकाल सकते हैं, ठीक है जी, तो देखते हैं सबसे पहला question, आपसे कहते है, f is a function, defined from real to real, defined by fx is equal to 4 minus x, x minus 4, आपसे कहते है, f कोई भी function है, real number से real number तक है, हमने कैसे define किया, fx बराबर है, 4 minus x, और divide में कितना है, x minus 4, हम लोगों को इसकी domain निकालनी है, और हम लोगों को इसकी range निकालनी है, तो domain तो आपको दीखी रहा है, कि मैं x की जहां पे 4 नहीं लगा सकता, अगर मैंने 4 0, नीचे भी 0, 0 बर 0 बनेगा, indeterminate form होगा, function define नहीं होगा, तो cdc बात है, function की domain की तो बिलकुल भी हमें कोई समस्या नहीं है, real number और minus का 4, तो इस function का जो domain है, वो real number और minus का, क्या आएगा, 4 आएगा, हमारा interest है range में, आप इसमें x की जहां कोई मर्जी value पूट करके देख in fact मैंने आपसे ऐसा बोला, आप उपर वाले में से minus को common लेलो, जब आप उपर वाले में से minus को common लेंगे, तो आएगा minus का x-4 और इसके नीचे भी कितना आएगा, x-4 आएगा, तो हम इसको लिख सकते है, x-4 से x-4 कट जाएगा, और जो काटोगे तो इसका answer कितना आएगा minus 1, कहने का मतलब है, आप x की जगापे कुछ भी value पुट करके देखो, y की value, जो fx है, उस fx की value, हमेशा और हमेशा कितनी आ रही है, minus 1 आ रही है, तो इसका मतलब हम ऐसा कह सकते हैं, कि जब भी हम लोग domain के elements को इसमें पुट करेंगे, तो y की सिरफ और सिरफ single value निकल के आ अगर वो minus 1 के बराबर है, तो हम कह सकते हैं, कि इस function का range कितना होगा, इस function का range हमारे पास minus 1 होगा, ठीके जी, same सवाल में आपको देता हूँ, आप रही हीजे, f is a function from r to r, defined by fx is equal to 2x minus 4, divided by 2 minus x, आप से कहते हैं, इस function का आपको range भी निकालना है, और इस function का आपको domain भी निक लिखें, तो आपको लिए लिखोगे, यह वाला function define कब नहीं होगा, अगर 2 minus x किसके एकवला आजे, 0 के, अगर 2 minus x 0 के एकवला आगया, तो 2 किसके बराबर आएगा, x किसके, 2 is equal to x पी, यह function define नहीं होगा, अगर यह function define नहीं होगा, तो हम ऐसा कह सकते हैं, इस function का domain कितना हो जब आप इस function की range निकाल लोगे, तो आप इन दोनों को ध्यान से देखो, यह इसका multiple है, हमने उपरवले में से क्या किया, हमने उपरवले numerator में से minus 2 को common ले लिया, तो बीच हो मेरे पास क्या बचेगा, 2 minus x, इसको लिखेंगे तो भी क्या एगा 2 minus x, तो 2 minus 6 से 2 minus 6 कट जाए कि जो यह function है, इस function की range होगी, इस function की range हमारे पास कितनी होगी, minus 2 हो जाएगा, तो इस तरह के question में हम लोगों को कुछ नहीं करना पड़ता, हमारी common sense हमें बताती है कि इसमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें देखते ही पता लगता है कि जो function का range है, इस function क range हमारे पास minus 1 था, और इस function का range हमारे पास कितना था, minus 2 था, ठीक है जी, आगे चलते है next examples की तरफ, next example में आप से क्या कहता है, देखे, next examples में आप से कहता है, f is a function, f is a function from real to real, f जो एक function है, वो real number से real number तक है, कैसे define हुआ, fx, हमारे पास बराबर है, किसके x के, क्या होता है y, so y is equal to fx, और बराबर है किसके x square के, आप से कहता है, इसके domain बताओ, इसकी range बताओ, domain बिल्कुल clear cut है, x की जहां पर कुछ मर्ची पुट कर दो, denominator में 0 नहीं बनेगा, square root के बीच में negative भी नहीं आएगा, किसका लसीधी सी बात है, इस function का, जो domain है, वो क्या है, real number है, अब अपनी बुद्धी का प्रियोग कीजिए, आप देखिए, जब भी में x की, जहां पर कोई भी value लगा दूँ, अगर मैं 0 लगाँगा, तो 0 आएगा, minus root करूँगा, तो plus आएगा, और plus root करूँगा, तो भी कहएगा, plus आएगा, क्योंकि minus का scale भी plus होता है, 0 का तो 0 होता है, y की, तो इसलब y क्या है, 0 या 0 से बढ़ा, और अगर y 0 या 0 से बढ़ा है, तो y बिलॉग करेगा, किसको, 0 से infinity को, अगर ये 0 से infinity को बिलॉग करेगा, तो वैसा कह सकते हैं, कि जो यह वाला function है, इस function का range होगा, 0 से infinity, 100% guarantee है, negative तो कभी होई नहीं सकता, आप x को r लगाए, real number का scale 0 या 0 से बढ़ा होता है, जगर ये 0 या 0 से बढ़ा है, तो इसलब y 0 से infinity को बिलॉग करेगा, और अगर ये 0 से infinity को बिलॉग कर गया, तो इस function का range कितना आएगा, 0 से लेकर infinity दटाएगा, ठीक है जी, उम्मीद करते हैं, समझ में आ रहा होगा, next, आप से कहता है, f is a function from real number to real number, ये हमारी exercise में भी आएगा, f of x बराबर है x square प्लस का 2, आप से कहता है, आपको इस की domain भी बतानी है, और आपको इस function की range भी बतानी है, अगर मैं इस function की domain के बारे में बात करूँगा, तो आपको होगे x की जगा, आप जो मन करें, वो put कर दो, हमें बिलुकुल कोई तकलीफ नहीं है, तो आप सीधा से लिखते हो, इस function की domain है, इस function की domain सारे के सारे real numbers है, अगर मैं इस function की range निकालना चाहता हूँ, तो अगर आप ध्यान से देखें, तो आप ऐसा लिखोगे x क्या है, real number है, अगर x real number है, तो x का square करने से 0 या 0 से बढ़ा होगा, मैं यह जो fx हमारे पास है, वो किसके बराबर है, y के, तो इसका अलब y की value कभी भी 2 या 2 से छोटी नहीं हो सकती है, इसका जब b y हमारे पास आएगा, वो 2 से infinity तक आएगा, और अगर यह 2 से infinity तक आया, तो हम ऐसा कह सकते है, कि इस function का range होगा, वो 2 से infinity होगा, close interval 2 से लिखे, open interval infinity तक है ना, 2 से चलना start हुआ, और हमारे पास कहां तक जाएगा लगातार, infinity तक जाएगा, ठीक है जी, उमीद करते हैं, आपको जो यह वाली चीज़ है, वो समझ में आ गई होगी, ठीक है जी, next चलते हैं, आगे देखे, next में आपसे क्या करता है, एक question में आपको देता प्राई कीजी, f is a function from r to r, जो हमारे पास f है, f कोई भी एक function है, r से r तक, है ना, जो f हमारे पास है, वो कोई भी एक function दे रखाया कैसा है, r से r, और फिर आपसे कहता है, f of x बराबर है, 2 x square प्लस 3, है ना, जो function हमारे पास है, f of x बराबर है, 2 x square प्लस 3, आपसे कहता है, आप मुझे इसकी domain भी निकाले के दिखा दो और आप मुझे इसकी range भी निकाले के दिखा दो तो जब हम इसकी domain range निकालेंगे तो सबसे पहली कहानी फिर से हुई है x की जहां पर कुछ भी put कर दो कहीं पर कोई फर्क नहीं पड़ता है ना तो यह function हर जगा define है अगर यह function हर जगा define है तो हम ऐसे कह सकते है इस function का domain कितना होगा all the numbers ऐसे ही आएगा अब आप क्या लिखोए x मेरे पास क्या है real number तो x का square मेरे पास क्या है 0 या 0 से बड़ा मैंने इसके दोनों तो 2 से multiply कर दिया तो 2 x का square 0 या 0 से बड़ा इसको 2 से multiply करेंगे तो 0 ही आएगा फिर हमने क्या किया इसके दोनों तरफ हम लोगों ने 3 जोड़ दिया तो 2 x का square प्लस 3 हमेशा बड़ा होगा या बराबर होगा किसके 3 के जो यह वली चीज हमारे पास है वो क्या है y तो हम इसको लिखेंगे y is greater than or equal to 3 जो y हमारे पास है उस y का value 3 या 3 से बड़ा है और अगर y का value 3 या 3 से बड़ा है तो मैं ऐसा कह सकते हैं कि जो y होगा वो belong करेगा 3 से लेकर infinity तक और अगर y 3 से infinity तक belong कर गया तो इस तरफ फंक्शन का जो range हमारे पास आएगा वो 3 से लेकर infinity तक close interval 3 से open interval infinity तक है ना 3 या 3 से इसका answer कभी 3 से कम तो आही नहीं सकता minimum से minimum यह 0 हो सकता और 3 में 0 को जोड़ोगे तो answer 3 आएगा और हर बार कुछ ना कुछ add होगा तो 3 से बड़ा जाएगा तो इसका answer कितना होगा close interval 3 से लेके कहा तर जाएगा infinity तक जाएगा ठीके जी तो उम्मीद करते हैं यह वाली चीज़े आपको समझ में आ गई होगी चले जी next आगे चलते next आगे चलते अब हम आपको कुछ special functions पढ़ाने वाले हैं बहुत important है आपको कुछ और आए या ना आए लेकिन इनकी domain range आपको अच्छे से याद होनी चीए क्योंकि हमारे वहुत काम की चीज़े हैं यह समझ में आ गया आगे चलिए next देखिया आपसे क्या करता है next हमारे पास है trigonometric functions हमारे पास कुछ trigonometric functions लिखे हैं उन trigonometric functions की domain range की बात हम लोग करने वाले है सबसे पहली चीज हमारे पास है y is equal to fx और is equal to sin x trigonometric function है 11th class में हमने बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया था आपने पढ़ा भी होगा y is equal to fx is equal to sin x upon 1 आप इसे कुछ भी पुट कर दो कहीं में बिल्कुल कोई तकलिफ नहीं होगा है ना हमने पढ़ा था इस function का domain कितना होता है function का domain all real numbers होता है और जब हम इस function की range की बात करते हैं तो आपको 11th class में पढ़ाया गया होगा कि इस function का जो range होता है वो minus 1 से plus 1 होता है ठीके जी पढ़ा है तो अच्छी बात है नहीं पढ़ा है तो आप इसको learn कर लेना कोई बड़ी बात नहीं याद हो जाएगा काम की चीज़े learn होनी चाहिए ठीके जी उसे बार next हमारे पास हमारे पास आता है y is equal to fx or is equal to cos x y is equal to fx is equal to cos x यह जो हमारे पास cos x है इस cos x की जो domain है वो हमारे पास क्या है all the other numbers और जो इस function का range है वो भी again minus 1 से plus 1 के बीच में है ठीके minus 1 से plus 1 के बीच में उसे बाद तीसे नहीं नमबर पे जो हमारे पास आता है हम उसको लिखते है y is equal to tangent x is equal to fx तो y is equal to fx आप इसके बीच में जब पुट कर सकते हैं तो कुछ भी पुट कर दो लेकिन अगर 5 by 2 पुट कर दिया तो infinity बनेगा 3 by by 2 पुट कर दिया तो भी infinity बनेगा 5 by by 2 पुट कर दिया तो भी infinity बनेगा इसका उनलब इसके domain में सब r आएंगी बस 2 n plus 1 5 by 2 नहीं आएगा जहाँ पे n किसको बिलोग करता है z को क्योंकि 90 का कोई भी odd multiple में tangent के बीच में फुट करूँगा तो उसका answer हमेशा infinity में जाएगा तो answer हमें infinity में नहीं चाहिए तो कहने का मतलब इस function का जो range होगा वो minus infinity से लेके plus infinity तक होगा आपको 11th class में अपने इसका graph भी खीचा होगा minus infinity से plus infinity क्योंकि tangent और code जो है वो कोई भी value ले सकता है ठीके जी उसके बाद fourth number पे हमारे पास आता है हाला कि हम उसका इतना ज़्यादे इस्तेमाल नहीं करते है y is equal to cosecant x फिर हमारे पास आता है y is equal to secant x और फिर हमारे पास आता है y is equal to cortex ऐसे ना y is equal to cosecant x y is equal to secant x और y is equal to क्या है cortex है ठीके जी तो इसको देखिए अब cosecant को दिक्कत कहा होगी cosecant क्या होता है 1 by sin इसको दिक्कत कहा होगी जहाँ जहाँ पे sin 0 बनता है अब sin 0 कहां बनता 0 पे और n pi पे तो इस function की domain में सारे real number आने वाले है bus और bus कोन नहीं आएगा n pi नहीं आएगा जहाँ पे n किसको बिलोंग करता है z को और अगर मैं इस function की range देखूँगा तो आपको last year पढ़ाया गया होगा real number minus का minus 1 से लेके 1 तक या तो यहाँ जाएगा इसके बीच में नहीं होगा तो कहने का मदलब जो secant और cosecant होता है या तो वो minus 1 से छोटा होता है या तो वो plus 1 से बड़ा होता है कभी भी minus 1 और 1 के बीच में नहीं होगा ठीक है जी उसकरा secant secant को दिक्कत का होगी जहां जहां cos 0 बनेगा cos कहां 0 बनेगा जहां पे 90 आएगा है ना तो अब इसको लिख दोगा r minus 2n plus 1 pi by 2 n belongs to z और secant का भी range बिल्को सेम है secant का range हमारे पास होता है real number में से minus 1 और 1 के बीच में जितने भी number आए है उसको हटा दो या तो minus 1 या minus 1 से छोटा या तो plus 1 या plus 1 से बढ़ा फिक है जी उसका last हमारे पास है y is equal to cortex इसका जो range है वो minus infinity से plus infinity है और इसको दिक्तत का होगी जहां पे tangent 0 बनेगा तो tangent कहां 0 बनता है tangent 0 बनता है real number minus का n pi n किसको बिलोग करेगा z को क्योंकि tangent 0 पे भी 0 होता है tangent pi पे भी 0 होता है tangent 2 pi पे भी 0 है tangent 3 pi पे भी 0 है तो tangent infinity कब बनेगा जब tangent 0 बनेगा tangent 0 कब बनता है जब n pi होता है तो इसका हमदा जब मैंस function के domain निकालने वाला हूँ तो इस function के domain में हम लिखेंगे r और minus का n pi where n belongs to z r minus का n pi है जहाँ पे n जो है वो किसको belong करता है z को इसके अंदर मुझे सबकी यह शक्ता नहीं है लेकिन कम से कम sin और cos तो आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए कि जो sin x है उसका value minus 1 से plus 1 के बीच में लाई करता है उसके domain real number होती है जो cos x हमारे पास है उसकी जो domain है वो real number है और जो range है वो minus 1 से लेके plus 1 के बीच में है ठीक है जी next चलते हैं आगे और भी कुछ special functions हैं वो हम आपको बार में पढ़ाने वाले हैं पहले मैं आपको सिखा दूँ कि formula से हम लोग range किस तरीके से निकालते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा हमारे पास यही use होने वाला है कि formula से range निकालो range कैसे निकालेगी वहाँ लिखा नहीं होगा आपको देखना होगा ठीक है next लिखे range by formula range by formula formula ने इंपेक्ट तरीका है तो हम कैसे निकालते हैं हम लोगों को ऐसे दिरखा होगा y is a function of x हम लोगों को ऐसे दिरखा होता है कि जो y हमारे पास है y हमारे पास किसका function है x का function है आप से क्या कहता है y एक तरफ होता है और सारी x की terms एक तरफ होती है आप क्या करोगे express express x as a function of y हम लोग x को एक तरफ कर देंगे सारे के सारे y को एक तरफ कर देंगे तो हम ऐसा लिए देंगे जो x है वो y का क्या है function है उसके बाद आपको मालूम है ऐसे होता है मारे पास ये x है ये y है और ये मारे पास क्या है function तो function का मतलब क्या है range sorry range का मतलब क्या है y तो इसलब y की values को इकठा कर लो तो क्या बन जाता है range उसके बाद आप इसे देखेंगे now see the values of y now see the values of y for which now see the values of y for which x is defined आपको y की वो सारी की सारी values को check करना है जिसके लिए हमारा function क्या होगा define होगा तो उन सारी की सारी y की values को all those values all those values will be in the या आप ऐसा कहते है set of all those real values the set of all those real values will be range of the function वो सारी की सारी real values का set जोगा वो स function की क्या होगी range होगी हमने आप से क्या कहा है हमारे पस कोई फंक्शन दे रखाओगा y f x के बराबर है तो इसका लगा y एक तरफ होगा x की सारे term से एक तरफ होगी आपको क्या करना है x को हमको y की form में लिखना है फिर हमको यह दे लिखना है y की किन values के लिए x define है उन सारी values का set बना लेना है वो स function का क्या होगा range होगा मैं बहुत बड़ी example देता हूँ आपको देखें आपसे कहता है f is a function from real to real और आपको इसी तरह के सवाल हमारी exercises में देखने को मिलेंगे जिसमें आपको domain दे जाती होगी तो आपको 11 on 2 चेक करने में बिल्कुल भी परशानी नहीं होगा ठीके जी तो देखें क्या कहता है f of x हमारे पास बराबर है 4x plus का 5 divide by 2x minus का 3 हमारे पास एक function दे रखा है f of x बराबर है 4x plus का 5 और divide में कितना है 2x और minus का 3 तो आपसे कहता है आपको इस function का domain और range निकाल के दिखाना है क्या आएगा निकाल सकते हैं सबसे फिरी domain domain मौ लीके लिखाए f x will not be defined यह व्याँ function define नहीं होगा कब अगर 2x minus 3 किसके बराबर आजए 0 के तो 2x किसके बराबर आजए 3 के तो x किसके बराबर आजए 3 by 2 इसकलंब यह व्याँ function 3 by 2 पे define नहीं है और अगर यह वाला function 3 by 2 पर define नहीं है तो मैं लिख सकते हैं real number और minus का 3 by 2 इस function का जो domain हैगा that will be real number minus का 3 by 2 हमारा interest इसके domain में नहीं है हमारा interest इसकी range में है range कैसे निकालते हैं सबसे बहले हमने आपसे कहा जो y है आप उसको लिख लो 4x plus 5 divide by 2x minus 3 तो आपसे कहते हैं आपको इस function का range निकालना है तो क्या करेंगे cross multiply कर दीजी जब हम इसकी cross multiply करेंगे तो आएगा 2xy इसको लिखेंगे minus का 3y is equal to 4x plus 5 अब सारे x वाले एक तरफ कर लो और सारे y वाले एक तरफ कर दो तो हम इसको लिखेंगे 2xy minus का 4x और इसको लिखेंगे तो 3y plus का 5 तो जब हम यहां से x की value निकाल लेंगे तो हमारे पास हैगा 3y plus का 5 और divide में कितना हैगा 2y और minus का 4 ऐसा बन जाएगा तो हमने क्या कर दिया x को y की form में express कर दिया तो x हमारे पास function बन गया किसका y का अब हम लोगों को क्या निकालना है अब हम लोगों को range निकालना है तो मैंने आपसे क्या होला see the values of y for which x is defined आप यह देखे x defined का बोगा जब denominator 0 नहीं बनेगा है ना तो आप इसको लिख देना x will be defined जो x होगा वो defined होगा if 2y minus 4 is not equal to 0 अगर 2y minus 4 0 के बराबर नहीं है तो वो हमारे पास क्या होगा define हो जाएगा तो इसका लग 2y should not be equal to 4 so y should not be equal to 4 by 2 तो कट गया तो 2 आगया अब बेसी बात है अगर मैं यहाँ पर 2 लगा देता तो इसका लग 2 वहाँ पर जाकर किसी से नहीं मिलता तो इसका लग उसकी range में क्या नहीं आएगा 2 नहीं आएगा तो अगर उसकी range में 2 नहीं आया तो अगर उसकी range में real number और minus का 2 हर चीज आ सकती है real number लेकिन minus का 2 जो है उसका अंसर होगा उमीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा ठीक है एक question में आपको और देता हूँ आप उसको try करके देखिए बहुत simple सा सवाल है उमीद करते हैं सब लोगों को अच्छे से समझ में भी आ रहा होगा ठीक है जी next question की तर चलते है next question में देखिए next question में आप से क्या करता है next question में देखिए next question में आप से क्या करता है next question में आप से करता है f is a function from real to real defined by fx is equal to 4x minus 5 divide by 3x और plus का 8 ऐसा function देदिया आप से करते हैं इसका domain भी निकालो इसका range भी निकालो ठीक है तो आप लिखे ले ना मैं सीधा लिखा हूँ domain में वो सारे x आएंगे जहाँ पर यह 0 नहीं बने यह 0 कब बनेगा 3x plus 8 is equal to 0 3x is equal to minus 8 and the value of x will be equal to minus 8 by 3 तो कहने गा अतलब यह वाला function define होगा हर जगा पे बस real number में से minus के 8 by 3 को बाहर निकाल दो क्योंकि minus 8 by 3 पे इसका denominator किस के बराबर है 0 के बराबर है अब हमारा interest है range में पीछली बार की तरह बिल्कुल सिंपल सी जी है निकाल लेते हैं हमने fx को y के बराबर कर दिया इसको 4x minus 5 लिख दिया और इसको 3x plus 8 लिख दिया है ना? अब आपसे क्या कहता है आपको इसका range निकालना है तो हम range निकाल सकते हैं 3xy minus 4x इसको लिखे जाएंगे तो minus 5 और minus 8y x को बहार निकाल लेंगे तो 3y minus 4 इसको लिखोंगा तो minus 5 और minus 8y तो x हमारे पास हो जाएगा minus 5 minus 8y divide by 3y minus 4 ऐसा बनेंगा ना? फिर आप क्या लिखोगे? फिर आप लिखोगे x will be defined जो हमारे पास x है वो define कब होगा? अगर 3y minus 4 0 के बराबर नहीं है अगर 3y minus 4 0 के बराबर हो गया तो जो हमारा x है वो define जो है वो नहीं होगा फिर ना? तो इसलिए आप क्या लिखोगे 3y minus 4 is equal to 0 so 3y is not equal to 4 so the value of y will not be equal to 4 by 3 ठीके? जो भारे पास y होगा उस y का value 4 by 3 के बराबर नहीं हो सकता है इसलिए इस function की range में सारे real numbers आएंगे सिरफ और सिरफ और नहीं आएगा 4 by 3 नहीं आएगा क्योंकि अगर मैंने इसमें 4 by 3 लगा दिया तो 4 by 3 लगाने से जो x है वो undifind हो जाएगा ठीके जी? तो उमीद करते हैं आपको ये वहला सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा next चले आगे next question की तरह चलते है next question देखे क्या है next question में आपसे क्या कहता है next question में आपसे कहता है y is equal to fx is equal to square root of x minus 3 ठीके ना आपसे कहते हैं इस function का domain निकाल के दिखाएए इस function का dhng निकाल के दिखाएए सहीए जी, start करें सबसे बेले हम लोग domain की बात करते हैं तो domain जब आप लिखोगे तो आप के लिखोगे fx will be defined fx will be defined if x minus 3 greater than or equal to 0 अगर x minus 3 का value 0 या 0 से बढ़ा हुआ तो यह function define होगा otherwise यह function define नहीं होगा इसलिए x का value 3 या 3 से बढ़ा होगा और अगर x का value 3 या 3 से बढ़ा हुआ तो इस function का जो domain है वो 3 से लेकर कहा तर जाएगा infinity तक ठीक है ना इस function का domain है इस function का domain 3 से लेकर infinity तक होगा ठीक है जी उमीद करते हैं समझ में आ गया होगा फिर हम लोगों को इस function की क्या निकालनी है range तो इस function की range निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे इसको y is equal to f x करेंगे जैसे पहले किया था y is equal to root x minus 3 अब हम क्या करते है x को y का function मनाते है तो आप इसको लिखोगे squaring both sides हम लोगों ने इसके दोनों तरफ squaring कर दिया तो जब हम इसके दोनों तरफ squaring करेंगे तो y square will be equal to x minus 3 जो y का square है वो किसके बराबर हैगा x minus 3 इसको उठाके उदर ले जाओ तो x किसके बराबर हैगा y square plus 3 है ना तो x एक तरफ आ गया y वाली जितनी भी terms थी y वाली सारी के सारी जो terms हैं वो एक तरफ आ गई सही है ना तो अब आप यहां से देखो y की किन values के लिए x दिफाइन होगा अब y की जहां कुछ भी put कर दो x को कभी कोई तकलीव है ही नहीं तो और क्या लिख होगे x will be defined x will be defined for all values of y belongs to r इस अलब y किसको बिलोंग करता है real number को real number का मतलब क्या है 0 minus infinity plus infinity लेकिन अगर मैं y को ध्यान से रिखो तो y कैसा function है square root function है और अगर y square root function है तो square root function कभी भी क्या नहीं हो सकता negative नहीं हो सकता इसलिए हमने इसके बीच में से negative वेला portion जो है उसको हटा दिया ठीक है तो आप लिख देना y is a square root function जो y हमारे पास है वो square root function है इसलिए y कभी भी negative नहीं हो सकता इसलिए y हमेशा क्या होगा positive होगा और अगर y हमारे पास positive होगा तो इसका answer 0 से लेकर infinity तक जाएगा ठीक है इसलिए y belong करेगा 0 से infinity और अगर y ने 0 से infinity belong किया तो इसका answer कितना आएगा 0 से लेकर कहां तक जाएगा 0 से लेकर infinity तक जाएगा ठीक है जी उमीद करते हैं आपको ये वहला जो सवाल था वो समझ में आ गया होगा बहुत straight forward सवाल है हम लोग ने इसको y के बराबर किया squaring किया वहाँ से x का value निकाला फिर हम क्या बोलते हैं y की किन values के लिए x define है तो हम क्या बोलते हैं y को कुछ भी लगा लो x को कहीं पर भी कोई समझ्या नहीं है इसलिए जो y है वो r को belong करेगा r में minus infinity से plus infinity तक आता है लेकिन y कभी negative नहीं हो सकता क्योंकि square root function है इसलिए y हमेशा positive होगा तो 0 से infinity को belong करेगा इसलिए इस function का range भी 0 से infinity तक आएगा ठीके जी उमीद करते हैं समझ में आ रहा होगा next question की तर चलते next question देखे आप से क्या करता है next question में आप से क्या करता है next question में आप से करता है y is equal to fx is equal to 4 minus x square का square root आप से कहता है आप इस function की domain भी निकालो और आप इस function की range में निकालो ठीक है जी कैसे निकालेंगे देखो सबसे बेले आप लिखेंगे fx will be defined जो fx है वो define होगा if 4 minus x square greater than or equal to 0 हम किसकी बात करेंगे domain की fx will be defined when 4 minus x square will be greater than or equal to 0 फिर आप के लिखोगे इसके factor बना दो 2 square minus x square will be greater than or equal to 0 तो 2 plus x और 2 minus x greater than or equal to 0 अब बहुत सरे लोग जो है वो इसको अलग अलग तरीके से करते हैं कुछ लोग इसको ऐसे करते हैं दोनों positive कब होँगे जब दोनों positive या दोनों negative होँगे मैं बिल्कुँ simple तरीका बता रहा हूँ आप उससे कर लेना गलत नहीं होगा कभी में ठीक है आप यह देखो 2 plus x जो है वो 0 कब बनेगा इसको 0 के बराबर करके देखे लो तो x का value कितना आएगा minus 2 तो हमने इसको लेखे लिए यह आगया minus 2 और यह कब 0 बनेगा यह plus 2 यहां क्या है plus infinity और यहां पे हमारे पास क्या है minus infinity अब आपको क्या करना है इनके बीच में से कोई भी नंबर उठा लो जो आपका मन करता है रेंडम ली उठा के देख लिजी तो minus infinity से minus 2 के बीच में कोई भी नंबर बने उठा लिए जैसे minus 5 आप लिख देना minus 5 बिलोंग करता है minus infinity से लेके minus 2 के बीच में और minus 5 को यहां लगा के देख लो तो जब आप यहां लगाएंगे तो क्या बनेगा 2 minus 5 2 minus का minus 5 तो minus 3 multiply 7 तो अंसर किता हैगा minus 21 हम लोग interested हैं साइन में तो आपको मालूब है अंसर क्या आएगा ठीक है फिर minus 2 से 2 के बीच में सबसे सिंपल कौन है 0 आप 0 को उठा लो तो 0 बिलोंग करता है minus 2 से 2 तक 0 लगई 2 plus 0 2 minus 0 कितना हैगा 4 4 आने का मतलब क्या हुगा 4 आने का मतलब क्या हुगा यह positive है ठीक है जी उसके बाद आप क्या देखोगे 2 से लिके infinity में क्या आता है 4 ले लो आपने लिख लिया 4 जो है वो 2 से infinity में आता है 4 गुट करके देख लो 2 plus का 4 2 minus का 4 6 गुणा minus 2 करेंगे तो minus का 12 आएगा और यह हमारे पास क्या आएगा negative आजएगा ठीक है ना तो पहले वाले interval में negative है दूसरे वाले interval में हमारे पास positive है और तीसे वाले interval में हमारे पास क्या है negative है अब यहाँ पे निशान देखो हम लोगों को क्या लेके आना था हम लोगों के लेके आना था कि जो यह वाली value है वो 0 आए 0 से बड़ी तो 0 आए 0 से बड़ी होने का मतलब क्या है positive तो आप यह देखें इन तीनों में से कौन से interval में positive value आ रही है minus 2 से 2 के बीच में तो आप लिख देना इस function का जो domain होगा वो minus 2 से लेकर 2 के बीच में होगा यह imply करेगा x belong करेगा minus 2 से लेकर 2 के बीच में अब minus 2 से लेकर 2 के बीच कोई भी value इसमें लगा के देखें अंसर बिल्कुँ सही है अब इसमें 3 लगाईए इसके root of minus 5 आएगा minus का 2.1 लगा लगा के देखें लो ना तो minus का 0.1 आजएगा तो इसके root तो exist करेगा नी न तो कहने का मतलब है अगर मैं इस function की domain निकालना चाहता हूँ तो इस function का domain कितना आएगा minus 2 से लेकर plus 2 तक ठीक है जी अब हम लोग निकालना चाहते है अब हम लोग निकालना चाहते है range किस का, इस function का इस function का range कैसे निकालेंगे y को बराबर कर देंगे square root of 4 minus x square से फिर आपके लिखोगे both sides, हमने इसके दोनों तो square कर जब आप इसके दोनों तो square करेंगे तो y का square किसके बराबर आएगा 4 minus x square के इसको इदर लेकर आएगे x square will be 4 minus y square अब इसको लिखोगे x will be equal to square root of 4 minus y square फिर आप क्या लिखोगे x will be defined जो x है वो define होगा कब होगा अगर 4 minus y का square 0 या 0 से बढ़ा हुआ और ये वाली चीज तो उमने अभी करके देखा था तो इसमें x कहा गया था minus 2 से 2 है ना तो जब सेम चीज हम यहां लगाएंगे तो y कहा जाएगा minus 2 से लेके 2 तक इसका मतलब ये वाली चीज minus 2 है ये वाली चीज plus 2 है और ये वाली चीज क्या है 0 है अब आपको देखिए y जो है आप क्या लिखोगे but y is a square root function जो y हमारे पास है वो एक square root function है और अगर एक square root function है तो y कदाचित भी negative नहीं हो सकता y is a square root function so y can never be negative और अगर y के विल्व नेगटिव नहीं है तो इसला यह वाला portion तो होगा ही नहीं और अगर यह वाला portion लेगँ हुआ तो y belong करेगा किसको 0 से लेगा 2 तक और अगर y 0 से 2 दोटक belong कर गया तो इस function की जो range आएगी इस function की range 0 से लेगे 2 तक आएगी फिक है तो यह वाला जो function था इस function का domain minus 2 से लेगे 2 तक है और इस function का जो range है वो 0 से लेगे 2 मिलकुँ तो simple सी चीज थी, हमने इसको चेक किया, कहां पे negative, कहां पे positive, कहां पे negative, उसके बार हमें positive चीजिए था, तो minus 2 से 2 के बीच में आया, फिर हमने देखा, x कब define होगा, अगर 4 minus y square 0 या 0 से बढ़ा होगा, तो y की value minus 2 या 2 के बीच में होली चीजिए, y square root function है, negative कभी होगा नहीं, इसलिए positive होगा, तो zero से 2 के बीच में जोगा, वो हमारा answer आजएगा, फिक है जी, उमीद करते हैं, आपको ये वहला जो सवाल था, वो अच्छे से समझ में आ गया होगा, फिक है, एक question मैं और देना हूँ ऐसा ऐसा, वो आप करके दिखाए, लिखे, fx is equal to square root of x square minus 9, जल्द अबर है, square root of x square, और minus का 9, ऐसा ही है, फिर आपसे क्या करता है, आपको इसकी क्या निकालनी है, domain भी निकालनी है, range भी निकालनी है, पहले में range निकालने में, चल्द डोमेन निकालनी है, domain में आप क्या लिखोगे, fx will be defined, जो fx है, वो defined होगा, कब, अगर x square minus 9, 0 या 0 से बढ़ा हुआ, तो x plus का 3, और x minus 3, 0 या 0 से बढ़ा हुआ, अब यह देखो, यह 0 कब बनेगा, minus 3 पे, यह 0 कब बनेगा, plus 3 पे, यह plus infinity, यह minus infinity, इसके बीच में कोई भी number हमने ले लिया, कोई भी लो, जैसे minus 5 ले लिया, इससे put करके देख लो, minus 5 plus का 3, minus 5 minus 3, minus 2, minus 8, तो यह plus का 16, तो यह आ गया positive, minus 3 से 3 के बीच में क्या है, 0, तो आप इसमें 0 लिख लो, क्या बज़ेगा, अगर मैं यहाँ पे 0 ले लो, तो 0 plus का 3, औ minus का 9, तो यहाँ negative आ गया, 3 से infinity में 6 ले लो, 6 रख लो इसके बीच में, 6 plus का 3, और 6 minus का 3, 9 गुना 3 करेंगे तो क्या एगा, 27, इसका लगा यहाँ positive आईगा, अब हम लोगों को क्या देखना था, हम लोगों को यह देखना था, यह positive कहाँ बनता है, एक तो यहाँ बनता है, और यहाँ बनता है, तो आप इसको लिख देना, कि जो x हमारे पास आएगा, वो minus infinity से लेके minus 3, union 3 से लेकर infinity, तो इस function का जो domain होगा, वो भी same होगा, r minus minus 3 से 3, तो minus 3 से लेके 3 के बीच में जितने भी real number हैं, आप उन सारे के सारे real numbers को छोड़ दीजे, तो minus 3 से लेके 3 के निखिलेंगे, तब भी कोई तकलीफ नहीं है, तब भी same to same आएगा, ठीक है जी, उसके बाद हम लोगों को इस function की क्या निकालने थी, हम लोगों को इस function की range निकालने थी, तो इस function की range का मतलब क्या होगा, सबसे बहले इसको y के बराबर रखेंगे, तो हम ज़े इसको y के स्क्वेरिंग बहुत साइट्स कर दीजिए, तो y-square बराबर होगा, x-square और minus 9, इसको उधर ले जाओ, तो हमारे पास क्या आजेगा, x-square will be equal to y-square plus 9, तो x will be equal to square root of y-square plus 9, ठीक है, तॉप के लिख होगे, x will be defined, जो x है वो define होगा, if y-square plus 9, 0 या 0 से बढ़ा, आपको मालूम है, ये तो हर real number के लिए ऐसा होगा, मैं y भी नहां कुछ भी लगा दूँ, इसका अंसर हमेशा 0, 0 से बढ़ा आना है, क्योंकि y-square तो भी negative होगा नहीं, तो y-square plus 9 हमेशा 0, 0 से बढ़ा आएगा, इसको य किसको भी लोग करेगा, real number को, real number में हमारे पास क्या होता है, ये minus infinity है, ये हमारे पास plus infinity है, और ये हमारे पास क्या है, 0 है, आप लिख देना, y is a square root function, जो y हमारे पास है, वो एक square root function है, इसलिए y कभी भी negative नहीं हो सकता, इसलिए y हमेशा कैसा होगा, positive होगा, और y हमेशा positive होगा, तो इसका मतलब negative वाला portion छोड़ देंगे, और इस function का, जो range आएगा, वो close interval 0 से लेकर, open interval infinity तक होगा, ठीक है, तो इस function का, जो range होगा, इस function का range, close interval 0 से infinity तक होगा, ठीक है जी, तो आज की video lecture में इतना ही, next video lecture में मिलते हैं, कुछ special function के साथ, उनके graph discuss करेंगे, और उनकी domino range discuss करेंगे, तब त जुड़े रहे, thanks to all of you for watching my videos, इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहे, next video lecture में मिलते हैं, तब तक के लिए, good night to all of you,